दोस्तो, रंग भेत के खिलाफ यूद्ध छेड़ने वाले और साउट अफरिका के सबसे पहले ब्लैक प्रेसिडेंट बनने वाले नैलसन मंडेला की जीवनी कुछ अनोखी सी है। मैं आज आपको इन ही के बारे में विस्तार से बताने जा रहा हूं। नैलसन मंडेला का जन्व 18 जुलाई 1918 में साउट अफरिका के एक छोटे से गाउं मैवैजो में हुआ था। इनकी माता का नाम नोसकेनी और पिता का नाम गैडला हेंडरी था। बचपन में मंडेला का नाम रोलहल हाला था। मगर जब वे प्राइमरी स्कूल में थे तब उनके टीचर ने उनका नाम नैलसन रख दिया था। दोस्तों नैलसन मंडेला जब केवर 12 साल के थे उनके पिता के मृत्ति हो गए थी। नैलसन मंडेला ने अपने प्राइमरी स्कूल की पढ़ाई क्लेर्गबेरी बोर्डिंग इस्टिटूट से की। इसके बाद इन्होंने हेल टाउन के वेसलें सेकेंडरी स्कूल से अपनी स्कूल की पढ़ाई पूरी की। University of Fort Hare में जब नैलसन मंडेला अपनी Bachelor of Arts की पढ़ाई कर रहे थे। तब छातरों को आंदोलन के लिए उकसाने के कारण इन्हें कॉलेज से निकाल दिया गया था। कॉलेज के समय से ही नैलसन मंडेला रंगवेद के खिलाफ आंदोलन करते थे। 1944 में नैलसन मंडेला ने अफरिकन नैशनल कॉंगरस जॉइन किया। और जल्द ही वे इस ग्रुप के एक बड़े लीडर बन चुके थे। धीरे धीरे भूत लोग अफरिकन नैशनल कॉंगरस के साथ जुणने लगे। और ये एक बहुत बड़ा ग्रुप बन चुका था जो की अपार्थेड याने की रंगवेद के खिलाफ था। 1962 में नैलसन को लोगों को आंदोलन के खिलाफ भड़काने के लिए देश द्रोह की केस में जेल में डाल दिया गया। और अफ्रिकन नैशनल कॉंगरस में प्रतिबन लगा दिया गया। जेल में नैलसन ने गुप्त रूप से अपनी जीवनी भी लिखी थी। 1989 में नए प्रेसिडेंट डी क्लेर कनी रंग भेद के खिलाफ लोगों और नैलसन के साहस को देख कर अफ्रिकन नैशनल कॉंगरस में से प्रतिबन हटाया। और 11 फरवरी 1990 में नैलसन को रिहा कर दिया। और 1994 में दक्षन अफ्रिका के एलेक्शन्स में पहली बार ब्लैक पीपल्स ने भी पार्टिसिपेट किया। और अफ्रिकन नैशनल कॉंगरस ने मिजॉरिटी वोट्स जीत कर अपनी सरकार बना ली। 10 में 1994 में नैलसन मंडेला साउथ अफ्रिका के फर्स्ट ब्लैक प्रेसिडेंट बनी। दोस्तो, रंग भेर याने की अपार्थेट सिस्टम साउथ अफ्रिका में 1994 के बार पूरी तरीके से खत्म हो चुका था। सम ग्रेट ओनर्स ओफ नैलसन मंडेला 16 में नैलसन मंडेला जोन्तल जोंतल अब। ड्रेटरिक दी कलर्रीक प्रेड conference in 1993 He was awarded with India's highest civilian honor, Bharat Ratna, in 1990. Nelson Mandela has been awarded with Mahatma Gandhi International Award for Reconciliation and Peace, 2008. These are the list of some awards of Nelson Mandela. Statue of Nelson Mandela, located in Nelson Mandela Square, in Johannesburg. The Struggle is My Life, by Nelson Mandela, published in 1978. Mandela, an Illustrated Autobiography, published in 1996. Conversation with Myself, Book, written by Nelson Mandela, published in 2010. Dostow, South African Gandhi कहे जाने वारे Nelson Mandela की मृत्यू 5 December 2013 में हुई थी.